असलाहुलिकुम ल्यार स्जू्डेंस आज के लेसन में हम रिवाव कमांड और र्मीप कमांड के बडिशक्स करेंगे कर इसके लिए मैं आट्व पर paso, के लेसन में प्रीविविस लेसन में रिवाव एंट सॱ्वीप के ओपर देखने हैं है तो इसके लिए मैं इसी 3D वी में लें जाता हूं। सबसे पहले ठीमपटर में यहां से तो में इसका भी ज्यू यह वह में जाता हूं ould फरांट व्हूं में लेके जाता हूं और यहां से मैं एक लाइन रहा करता हूं एल इंटर प्री एल इंटर करता हूं पोली लाइन के लिए पोली लाइन ली मैंने यहां से यहां तक तो यह क्यों अब्जेक्ट में ने एक मनाया है एक मेंने डिजाइन दिया है एक स्टाइल में ने बनाया है यहां पर मैं चाहता हूं कि यह 3D में आये मेरे पास और 3D में यह complete एक round shape में यहां पर आजाए complete 3D design बन जाए तो इसी style में design बन जाए तो उसके लिए मैं यहां से अब दोबारा से में जाता हूं और व्यूब में जाकर तो इसको friend की जगह में इसको word view करते हूं यहां से अपने view में इसारे काम करने हैं यहां पर जो coordinate system में यहां आपने समझने इसमें क्या है word यह होता है यह इसकी bottom के लिए होता है कोई भी आप object बनाते हैं तो वो bottom से top की दरफ आते हैं, bottom और top का दोनों function यहां पर है, तो पर समय सेम है, left कोई object left साइज से बनाना चाहिए, left आ जागा, right साइज से बनाना चाहिए, right साइज आ जाएगी, front से बनाना चाहिए, front और back बनाना चाहिए, तो मैं इसको यहां से select करता हूँ जी, आप टॉप मिसलेक कर लिता हूँ, उसके लब यह आपस UCS icon की properties हैं, यह आपके पस यहां पर UCS icon है, name icon है, और word का UCS icon है, तो यह जो निच्छे आपस UCS icon है यह वरे, तो यह आप यहां से style चेंज कर जैसे की word पर क्लिक करता हूँ, तो म तो इसमें समझने के बाद सिर्फ और सिर्फ फिर आल यह हैं चीज़े, बात में हम जब project बिनाएंगे तो भी आपको फिर समझाओंगा एंगे क्या हम चले, और ज्यादता है लोग आप internet सेर्च करने हैं, जो लोग project बिना रहें, तो वो इन चीज़ों का इतना use ही नहीं कर करते हैं, तो मैं इसको top view कर लेता हूँ, अब मेरे पास यहाँ पर जो object है, इस object को मेरे 3D में convert करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ से solid में जाता हूँ, और मैं यहाँ से revolve command अप्लाय करता हूँ, तो देखिए revolve command यह revolve command आप एक चोटी सी command जो है revolve, यह हजार हो काम कर सकत जैसिके में core for example, यहाँ पर एक, मैं object ड्रॉप कर लिता हूँ, इसमें एक rectangle ड्रॉप कर लिता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ से इसका view जो है तो, बना लेता हूँ, यहाँ से इसका view है तो मैं इसी दर front करता हूँ, और मैं एक rectangle ड्रॉप करता हूँ, एक rectangle ड्रॉप कर लिया, इसी दरह में एक जो है तो, आर्क बना लेता हूँ, एंटर करता हूँ, एक आर्क के हाँ पर ले लेता हूँ, और एक के हाँ पर बनाएं लेता हूँ, पर लेता हूँ, और एक लाइन रहा करता हूँ, ओके चलिए कोशिश करते हैं तिन दो तीन आपजिक्ट बना लेते हैं, अब मैं यहाँ से जो है तो, इसको स्वियो इसमेटिक भी मिले के जाता हूँ, और यहाँ से वियू में जाके तो इसको भी आप फॉर्ण्ट की जगा आप यहाँ से टॉप वी बिने, के सबसे पहरे आप यहां से रिवाउट मौर इसे शॉट मौर होती है और यहां बोर कुमार आप पुमार इसी शॉट मौर खुंस करते हों, स्प्रेस करता हो और पर अब उसे कहार है तो से कहार लिकिए डिका और से आपजेक्स वाई एकस एकस बेंगल यह कि आपके वहाँ से ड्रैक्स कर लें यहां से निए पुलिट करना चाहरई रहा हो और देखें अब बहुत बहुत अप्शक्ष आप अब कितना आपने इसको इंगल दें तो इंगल में इसको देता हो फार समपल में देता हो जी 360 complete x object बनाना चाहरा हूँ तो देखिए आपस यह क्या होगा है क्रिवाउल option यहां पर और आपस एक बहुत सब्सक्राइब करने चाहरा हूँ तो इसके लिए भी मैं यहां से अर री बी एंटर करता हूं देखता हूं कि यह आपीक्ट he 50 टिन सेट थिए एंटर और इसको में कहा हौँ देख सकते हुआ यहां यहीं एंटर करता हूं और यह यहां तक में डिजूब करना यहां 360 तो यहां पर इस तक और बन गया है यहां बहुत दइक सकते हैं तो यह आपस कौन सी क्मांड देंजी यह रिवाल के सारे के सारे फंक्शनिस से हजारों चीज़ें आप बना सकते हैं देख सकते हैं तो आप इसी क्मार्ट से फजार हो चीज़ें बना सकते हैं यहां से एक लैंड ले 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 तो यहां से यहां पर इस कॉंडर अब देखते हैं कुछ करते हैं देखते हैं क्या बनेगा तो बहुत अब देखते हैं तो बहुत अब देखते हैं तो आप इस तरह कि आपका काफिर अबजिक यहां पर बना सकते हैं में तो यहां पासा उप्वर्चन ता बियुक्त रिवर्फ कमांड की में और देखते हैं कूंच पर हैं साथ Kolb सिखव करने काम होता है उसकंत जारा और जारे जारा आट रिकालता है उसके बाद है sweep प्मार्ट, sweep point basically क्या ओते हैं, यहां से में जो है तो मैं इसको जाता हूँ, front view में, front view में, polynpl enter करता हूँ, एक arc ले लेता हूँ, और यहां से समय ले आता हूँ जो दुबारा से, sdwdy ismetrics view में, और view में जाके इसको में, top view में, एक circle टॉक करता हूँ, center, मैं चाता हूँ, मैंने जो यह object बनाया है, तो यह circle है, यह बिल्कुल इस object के ओपर आज़े, उसके लिए आप यहां पे sweep command यूज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं solid में जाता हूँ, और यहां पे sweep पे क्लिक करता हूँ, और कहा है select object, कि इसको sweep करना चाहरा हूँ, मैं इस circle को sweep करना चाहरा हूँ, उस बर अब आप तो कहा है कि आपने alignment देनी है, base point देना है, scale देना है, twist करने है, इसको मैंने select किया, और मैं इसको यहां से select sweep path, path में देता हूँ, इसको यहां से दख़ए, तो यह देखें में बेर पस यहां पर क्या हूँ, sweep, command यहां पर apply हो चुकी है, twist और base point और यह क्या चीज़ें, यही चीज़ें, आप दबाराए से यहां पर चाहता हूँ, sweep क्लिक करता हूँ, object उसको लेक करता हूँ, और alignment देना है चाहरा हूँ, यह चाहता हूँ, एक alignment के चुब आपस आज़ें, alignment पर क्लिक करें, कौन सी alignment है, yes कर ले, बिल्कुल यह alignment है, एक alignment के ओपर आपस की काम करेगा, इस आप यहां से दुबाराए से sweep के ओपर क्लिक करें, अपने object को select करें, base point कौन से है, कौन से point से sweep करने चाहरें, क्लिक करें, इस point से स्वीप करने चाहरा हूँ, और click करें, तो उसी point से sweep करें, twist क्या होता है, कि आपके पस यह twist बन किया जाएगा, जैसे कि मैं यहां पर, sweep क्लिक करता हूँ, और base scale कितना scale आपसे sweep करने चाहरें, scale पर click करें, क्लिक करें, इसी तरह आप sweep के और भी क्लिक करें, क्लिक करें, आप यहां पर twist का क्या function है, और rectangle यह अजिदों के उपर होता है, मैं भी आपको बताता हूँ, मैं home में जाता हूँ, और यहां से spring बनाता हूँ, spring की शीक बनाता हूँ, तो मैं यहां से alex command apply करता हूँ, helix command के लिए में इसी specific center point देता हूँ, और यहां Cisco में जो है तो 10 feet, radius देता हूँ, और top का radius करता हूँ, अच्छा ही, वह भी इसको देता हूँ, 10, बल्क इसको में देता हूँ, 10 feet, top radius आ गया, अब यहां से number of turn में बनाता हूँ, इसके number of turn में इसको देता हूँ, six number of turn में इसको देता हूँ, और specify height जाता हूँ इसको में, 100 feet, ओके, अब एक circle टॉक करता हूँ, c enter, अब मैं एक spring बनाना चाहरा हूँ, तो मैं यहां से, स्वीप क्मार्ड अप्लाय करें, शॉर्ट क्मार्ड है, अपने object को select करें, space press करें, और object को select करें, तो आपस देखिएगा कि यह object क्या हो जाएगा, sweep हो जाएगा, तो अभी में में सिस्टम हैंग हो गया, यहां पर देख सकते हैं तो आपस के क्या होगा, spring की shape बनी है, तो देखिए आपस के क्या होगा, sweep क्मार्ड भी यहां पर बलाया होगी, तो आप sweep की मज़र से भी काफसरी object बना सकते हैं, काफसरी rank बना सकते हैं, 3D modeling कर सकते हैं, तो यह था जी आज का lesson, उमीद है कि आपको यहां तक समझ आया होगा, चलर नेक्स लेसन में कुछ और चीज़ों के बर डिस्कस करेंगे, तब तक अपना ख्यार लेखिएगा, खुदा हाफिज